नमस्कार आप देख रहे हैं प्रगती मीडिया आज 27 मई 2020 को करोना वाइरस केस की संख्या भारत में डेल डाक से भी ज़ादा हो गई है भारत में करोना वाइरस केस दिन प्रति दिन बढ़ते जा रहे हैं इसी भी सरकार भी पूरे प्रियास में लगी हुई है कि करोना वाइरस पर किस तरह से रोक थाम कर सके भारत सरकार द्वारा करोना वाइरस को फैलने से रोकने के लिए आरोग्य सेत्यू एप बनाई गई थी आरोग्य सेत्यू एप को देश में 15 दिन के अंदर 5 करोड 40 दिन में 10 करोड लोगों ने डाउनलोड किया केंद्र सरकार के मुताबिक करोना वाइरस संकर्मन को रोकने के लिए तैयार किया गया यह एप देश में अब तक 3000 होट्सपरोट का पता लगा चुका है इस एप को लेकर कई एप्लिकेशन जानकार ने सवाल उठाए केंद्र सरकार ने देखा कि आपकी गोपनियता पर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं इसलिए उन्होंने एप का सोर्स कोड सार्जनिक करने का फैसला किया जानते हैं source code क्या है? Source code वह program होता है जो programmer द्वारा बनाया जाता है Source code काम कैसे करता है? Source code compiler द्वारा binary को code में बदल जाता है जिसे computer समझाता है राश्टे सुजना विज्यान केंदरें शोत करताओ को app में खामियों को खोजने के लिए प्रोसाहन करने के लिए एक बग धुणने का कारेकरम की घोशना भी की है अगर कोई भी प्रोग्राम वाला एप में बग धुणता है तो उसे सरकार द्वारा एक लाख रुपए देने की घोशना की गई है